Welcome back to my channel S P Shanaya की रसोई में आप सभी का welcome है। मैं हूं शाहीन। जैसा कि आज आप यहाँ पे देखेंगे, हम Aalu ka paratha बनाने जा रहे हैं, जो कि विंटर स्पेशल है। तो चलिए अलग तरीके से बनाते हैं स्पेशल। तो यहाँ पर हमने आलू को उबाल लिया है, इसको इस तरह से मैश कर लेंगे एक गिलास की हेल्प से। तो यहाँ पर आप सभी आलू को फोड़ लीजिए इस तरह से, सब मैश हो जाएगा। तो लगभग यहाँ पर हमने पाँच लीटर का कुकर में ढाई किलो आलू उबाला है। तो आप कम भी आलू उबाल सकते हैं आप फैमिली के हिसाब से। तो यहाँ पर देखिए हमने धनिया पत्ती, मिर्चा और लहसुन पत्ती को पीस लिया है। तो इस तरह से आप पीस लेंगे तो इन पेस्ट को हम इसमें डाल देंगे आलू के जो चोखा है। तो इस तरह से डालेंगे और फिर मैश कर लेंगे। यहाँ पर हमने तकरीबन तीन चम्मच नमक का इस्तेमाल किया है। तो देखिए इस तरह से कलर चेंज हो गया है आलू का, क्योंकि इसमें हरा चीज़ मिल गया तो ये हरा हो गया है। देखिए तो इस तरह से मैश करके रख लेंगे कुछ देर तक। फिर आगे हम एक कढ़ाई को गैस पे पहले से ही चढ़ा के रखे हैं, वहाँ पर हम सरसों का तेल डाल देंगे। तेल गरम हो गया है तो यहाँ पर हमने पछोरन डाला है। पछोरन जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए इस तरह से आप देख रहे हैं, तो इसमें जो आलू का पेस्ट बनाया चोखा जिसे बोलते हैं, तो उसको डाल देंगे। इसको अच्छी तरह से भूनेंगे, इतना भूनना है कि इसमें से अच्छी महक आने लगे और इस तरह से भूनेंगे कुछ देर तक। लगभग हम तकरीबन इसे पाँच मिनट तक भून लेंगे। इसको इसलिए भूनेंगे क्योंकि भूनने से इसका स्वाद अच्छा आएगा पराठे में। तो देखिए यहाँ पर लगभग हमने भून लिया है, जैसा कि दिख रहा है आपको पेस्ट।
तो इस तरह से हम पेस्ट को एक तरफ रख लेंगे ठंडा होने के लिए, क्योंकि इस बात का ख्याल रखना है कि जब भी हम पराठा बनाएं तो जो आलू का पेस्ट हो उसे एकदम ठंडा कर लेना चाहिए, नहीं गर्म भरने पर वो फट जाएगा। और ये आटे का जो डो लगाना है वो एकदम मुलायम लगाना है। अगर आप कड़ा गूँथ देंगे तो इससे भी आपकी पराठा फटने का डर रहेगा। तो इस तरह से हम लोई बना रहे हैं, तो लोइयों को बना लेंगे और इसमें जो पेस्ट रखे हैं आलू का चोखा उसे भरेंगे। तो इस तरह से आप भर लीजिए और हल्के हाथों से इसे फोल्ड कीजिए यहाँ से। तो इस तरह से आप अपनी हथेलियों की हेल्प से धीरे धीरे दबाते रहिए और बीच बीच में उंगली से टच करके उसका जो पेस्ट है अंदर कर दीजिए और यहाँ पर हल्का सा गोला दे दीजिए। तो इससे जो एक्स्ट्रा आटा रहेगा उसको आप कट करके रख दीजिए। फिर यहाँ पे इसका चकवा बना लीजिए इस तरह से, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो हल्के हाथों से ही पराठा बेलना, नहीं तो ये फट जाएगा, इस बात का ख्याल रखना है। तो यहाँ पर हम काफ़ी बड़े साइज में पराठा बना रहे हैं। तो देखिए हम आपको नाप के दिखा रहे हैं, एक बित्ता ये दो अंगुल का है लगभग पराठा।
तो यहाँ पर तवे पे हम डाल देंगे। तवा पहले से प्री हीट किए थे तो इस तरह से पलट दीजिए। अब यहाँ पर आप चाहे तो एक चमचे की हेल्प से तेल लगा दीजिए। हमने तो यहाँ पर कॉटन का कपड़ा है, उसी की हेल्प से डायरेक्ट लगाया है। तो जिसका एक्सपीरियंस हो जाता है बनाने का तो हाथ जलने का डर नहीं रहता है। नहीं तो बहुत लोगों को हाथ जलने का डर रहता है तो आप चमचे से लगा दीजिए। तो इस तरह से हम तेल को लगा लेंगे और ये जो पलटा है, पलटे की हेल्प से हल्के हल्के हाथ से इसको हम दबाएँगे, जिससे कि ये पराठा फूल जाएगा। आप देखते रहिए इस तरह से। आपको इस पर ज़ोर नहीं लगाना है, इस बात का ख्याल रखना है, सिर्फ हल्के से हाथ से टच करना है। तो यहाँ पर ये पराठा फूल जाएगा लगभग। तो ये काफ़ी बड़े साइज़ का बना है, आपको लास्ट में दिखाते हैं कितना बड़ा है ये पराठा। तो यहाँ पर देखिए, ये फूले फूले आप पराठे बना सकते हैं। तो हमने यहाँ बना के तैयार कर लिया है। तो तकरीबन हमने यहाँ पर तीस पैंतीस पराठा बनाया है।
तो हमारे यहाँ इसे तवे वाली पूड़ी भी बोला जाता है, जो कि तवे पे सिकाई करके बनती है और सभी जगह इसे Aalu ka paratha बोलते हैं। तो ये गोल शेप में है, पराठा तो लगभग तिरकोना ही शेप में होता है, पर सबकी अपनी अपनी भाषा में अलग अलग बोलते हैं। तो यहाँ पर लगभग हमारा पराठा तैयार हो गया है। तो चलिए आपको इसे नाप के दिखाते हैं ये कितना बड़ा हमने बनाया है। और इस तरह से बनाएंगे तो एकदम सॉफ्ट मुलायम बनता है। तो लगभग ये नौ इंच का पराठा है। यहाँ पे स्केल में आप देख सकते हैं। चलिए इसको आपको आगे तोड़ के दिखाते हैं कि ये कितना सॉफ्ट बना है। तो यहाँ चलिए तो इस तरह से हम इसको तोड़ेंगे। देखिए यहाँ पर तोड़ने पे एकदम सॉफ्ट तरीके से टूट रहा है। तो इस तरह से दोस्तों एक बार ज़रूर बनाइएगा। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।